This video is specially to all those students who are on the verge of giving up. तो आप लोगों ने एग्ज़ाम को एक बार दिया होगा, दो बार दिया होगा, लेकिन सक्सेस नहीं मिली होगी, तो आपने सोचा होगा कि अब नहीं, अब नहीं होगा मुझसे, तो मैं अब क्विट ही कर दूँगा और कर दूँगी। तो इस स्टोरी को ज़रूर सुनिए, तो उसके बाद शायद आपका मन बदल जाए। एक इंसान जा रहा था, उसने रास्ते में एलिफेंट्स को देखा। वो एलिफेंट्स को ना एक छोटा सा रोप से बांधा हुआ था। तो that person was really amazed to see, क्योंकि वो एलिफेंट्स उसके प्लेस से हिल ही नहीं रहे थे। एलिफेंट्स इतना ह्यूज होते हैं तो एक बार वो एफर्ट डालते हैं तो वो रोप को तोड़ सकते हैं, right, they will be free. But वो लोग वो नहीं कर रहे थे। तो ही वॉज अमेज्ड। सो क्या किया उसने, वो ट्रेनर था, एलिफेंट ट्रेनर था, उसके पास गया और पूछा कि ये लोग क्यों ट्राई क्यों नहीं कर रहे, मतलब इतना छोटा रोप तो उनको बांध के तो नहीं रख सकता है, but why are they not trying. So trainer बोलता है, जब वो छोटे थे, जब एलिफेंट्स छोटे थे, तब सेम रोप से उनको बांधते थे, तो तब उन्होंने ट्राई किया था, दो बार ट्राई किया होगा, तीन बार ट्राई किया होगा, लेकिन उस टाइम पे दैट रोप वाज सफिशिएंट। तो वो रोप सफिशिएंट था इनको बांध के रखने का। सो तब मतलब they were not free, try करते थे करते थे, लेकिन वो फेल हो गए उनके अटेम्प्ट्स में। तो उन्होंने मान लिया कि नहीं, अब हम कितने भी ट्राई करें वो रोप को हम तोड़ नहीं सकते, हम जा नहीं सकते। तो उसी माइंडसेट में मतलब दे गिव अप। तो अभी जब वो बड़े हुए तो अब वो ट्राई भी नहीं कर रहे हैं, बिकॉज़ उनको मतलब बचपन की, बचपन से वो ही देखते आए, ट्राई किए लेकिन नहीं हो पाया, तो अब वो ट्राई भी नहीं कर रहे। लेकिन एक बार वो ट्राई करते तो वो रोप को तोड़ के बाहर आ सकते थे, दे कुड बी फ्री। तो स्टूडेंट्स में भी ऐसे लोग होते हैं, लाइक वन टाइम एग्ज़ाम देते हैं, दो टाइम एग्ज़ाम देते हैं, लेकिन क्या होता है, सक्सेस ना मिलने से उनको गिव अप करने का मन हो जाता है, तो they will never try again. But मैं बोलती हूँ ट्राई करो, लेकिन ऐसा नहीं है कि ओके अब मैं थर्ड अटेम्प्ट दूंगा बट वन आवर पढ़ूंगा, दो आवर पढ़ूंगा, बाकी टाइम मैं टाइम पास करूँगा, ये नहीं होगा। आपको एग्ज़ाम देना है तो पूरा फोकस के साथ देना है, कॉन्सेप्ट्स को समझिए, अंडरस्टैंड कीजिए, अप्लाई कीजिए, तब जाके आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा। But you should be really serious. तो लाइफ में स्ट्रगल्स आते हैं, लेकिन लाइफ के स्ट्रगल्स को मतलब we have to accept it.
This are the part of life. लेकिन दो गलती हमने किया है, like first attempt, second attempt, वो नहीं हुआ, क्लियर नहीं हुआ, सक्सेस नहीं मिला, मतलब कुछ तो गलती हुआ होगा। तो analyse your mistakes and try not to repeat it in your third one, but never lose your hope and never give up.